अब सभी को शलोम बश्रम ये शुवा मशियाख मेरा नाम शाज है रोईस है और आज एक पर पेस्ज है वो हम अपने अबरानी केलेंडर की महीने की स्टडी को कॉंटिन्यू कर रहे हैं मैंने अबरानी केलेंडर की उपर जो था वो एक मुटसर सा आर्टिकल लिखा था जो कि आप पर www.backtotora.com पर पढ़ सकते हैं मगर जहां तक अबरानी महीनों की जो बात है अबरानी केलेंडर की महीनों पर जो बात है या उनकी जो स्टडी है वो मैंने उसके उपर मैंने कोई आर्टिकल नहीं लिखा हूँ है उसके लिए जो हैं वो मेरे ओडियो मैसेजिस हैं औ और यूटीब पर उनी ओडियो मैसेजेश को वीडियो के सूरत में अपलोड किया है मगर यह है कि मैने उन तमाम नामों अबरानी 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 नामों को लिख कर fault करने में बिताया है ताक्वह जो के ओडियो में बेतर नहीं समझ पारें वो वो नीवर तियार करने हैं तो लिख सकें और अबरानी कलेंडर के जो है वो हमेशा से ही मेरे हसाब से कि हमारे लिए जानना वो बहुत ज़रूरी है क्यों क्यों कि रोमन कलेंडर जो है वो हमारी हम रोज मरा की दन्यावी अपनी उनके जो हमारी जो रोज मरा की जिन्दगी है उसमें तो वो चलता ही है लेकिन यह एकि अगर आप को रुहानियत में भड़ना है आपको अपनी रोज मरा की जिन्दगी जो कि आप खुदावन में बसर कर रहे हैं तो अगर आपने उसके मताबिक चलना है तो आपको अबरानी कलेंडर को जानना जो है वो बहुत जरूरी है क्यूंकि दिन महीने खास मानी रखते हैं मैंने कुछ कि महीनों के बारे में जो बात की थी मैंने बिताया था कि कैसे हर महीने में जो है वो कुछ खास बाते हैं जो कि हमें किलाम में दर्श नजर आती हैं और जो कि खताबन की एड़े और वाक्यात पगर हैं तो उनकी क्या एहमियत है और पिर मैं साथ में जो हूं यह बताती है कि कैसे हर बुरानी महीने का जो है वो अपना जो एक मजाद यानिके बुर्च है और फिर जो अपना जो एक हरफ है या दर्द है या जो इनसानी सिलाहियत उससे जुड़ी हुई है कि वो क्या है आज जो है वो हम अबरानी केलेंडर के पांच्वे महीने के उपर बात कर रहे हैं आपको कलाम मुकदस में अक्सर पांच्वे महीना आपने पढ़ा होगा लिखावा नजर आया होगा और उसकी जो हम आज तफसील में थोड़ा बहुत जाएंगे तो कुछ इन डेप्ट स्टडी है उमीड है कि आप अपने लिए नोट्स त्यार कर रहे हैं अगर आप नोट्स नहीं त्यार करें तो मेरा खाल में आप सिर्फ मेस्जजेज का सुन रहे हैं मैं अपने लिए कलाम मुकदस के मैं अपने आपको एक स्टूडन्ट बोगती हूं क्योंकि मैं तमाम बातों को जो जो जरूर लिखती हूं जो कि मैं सुन रही होती हूं और मैं अपने यार दहानी के लिए जो हूं मैं उसकों लिखना पसंद करती हूं तो आज चुंकि हम पांचों महीने के बरबात करें तो पांचों महीना जो है वो ऐसे कलाम मुकदस में पांचों महीने के ताओ पे नजर आता है मगर वैसे उसको अबरानी में आफ बोला जाता है, आफ उससे मुराज उसके लफसी मुराज बाप है, और अक्सर जब आफ के महीने के उपर बात की जाती है, तो कभी कभी गजए वो आपको यहूदियों से में सिहाने के, यहूदियों से मानखीम आफ का लफस सुनने को मिलेगा, यह लफस जाए अब हो सकता है, आप इस तरह से जो जो है, इस तरह से मैं बोल रही हूं, आपको ना समझ में आ रहा हूं, मगर यह रहा है के यह एक important loves है और मैनाखीम जो है वो हमें Noah की जो किताब है उसमें हमें Noah के पहले बाप में 5 तखा लिखावा मिलता है लफ़ मैनाखीम जो है वो आपको Noah के पहले बाप में जैसे मैने बताए है 5 तखा लिखावा नज़र आएगा और इससे मुरार जो है वो है तसली देने वाला और खुदावन जो है वो हमारा वो खुदा जो कि हमें तसली देने वाला खुदा है अगर आप नौा का पहला बाप देखें तो मैंने उर्दु के लाम मुंकदस में भी देखा था कि पांच बार की तसली देने वाला जो है वो लिखा हुआ है मैना फिम का जो कि मात्री है मेरे से रहा नहीं जा रहा है गिमात्रिया मैं आपको पहले बिदा चुकिए हुएं के अददों को जो है वो जिस तरह से अबरानी हर हर रफ का अपना अदद है और उनको जिस तरह से जमा किया जाता है तो वो जो स्टडी है उसको गिमात्रिया बोला जाता है मैना खमीन का जो गिमात्रिया वो जो स्माख है वो ही उसी के बराबर ही आ जाता है स्माख जो है वो शाख को बोलते हैं वो शाख हमारे लिए वो कौन है वो येशुवा है इसके बारे में जो है एक और जो बात मैं बताती चलूँ क्यूंकि नजात दहिंदा के मसीखा के मश्याख के नामों में कुछ नाम जो हैं वो ऐसे नाम है जो के आपने वैसे तो सुने हुए हैं लेकिन चन्द एक नाम जो हैं वो अबरानी जबान में हैं जैसे के इनोन जो है वो अबरानी जबान में हैं नहोरा जो है वो अबरानी जबान में है मैनखीम जो है बेशक कि हम उर्दू में भी पढ़ते हैं मगर मैनखीम जो है वो भी बहुत ऐमियत रखता है और मेनाखीम जो है एक्चली जो यहुदी दाने शुवर विलना गाउन है उनके मिताबिक जो था वो ये था के जो मशीयाख जिस तरह से अबरानी में लिखा जाता है में, शीन, योद, और खित, मशीयाख जो है वो मेनाखीम, शीलो, यहनों और खने ना हने ना, मेरा, I just hope कि मैं इसको सही बोल रही हूं, यह जो लफस हने ना यह एक बार इस्तमाल किया गया है तो उसके मताबिक जो है, विल्ला गाउन के मताबिक जो ही है कि इन तमाम नामों को मला कर इनके जो जो इसको अगर अकठा किया जाए तो वो मशीयाख बनता है जो कि बहुत ही, अगर आफ के महीने के बारे में सोचा जाए तो वो मसीहा है, हमारा जो कि हमें, हमारी तकलीफों में हमें तसली देता है आफ का महीना जो है, मैं आपको जब तामूस के बारे में बता रही थी, तो मैंने तामूस के बारे में बताते हुए जो था, तामूस के महीने के बारे में बताते हुए, मैंने में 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 नंचिन किया था, कि सारा तामूस से नाव आफ तक जो है, इकिस चो दिन बनते हैं, हो दुख तकलीफ के दिनों को गिना जाता है इन दिनों में ना कोई शादी की जाती है ना कोई पार्टी देते हैं यहुदी मिस्यानिक यहुदी ऑफास्तों पर जो जो के इन दिनों को कलाम-फ्ध्द्द्ध के जो दिनों को जो है जैसे कि मेस अन्हे के इन अनुजा रखते हैं तुम्हाहुनिते हैंसी ज Mm वो पहली हैकल और दूसरी हैकल जो की उसको तबाह किया गया था और दस आपको जो है वो हमें लिखावा मिलता है कि उसको जलाया गया था पहली हैकल को कि दूसरी हैकल की तबाही का आपको पुराने आहत नामे में उस तरह से नहीं लेकिन आमिन के जो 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 पेशिंट होई है कि वो उसकी तरफ को पॉइंट करती है आप से मुराज जो है वो बाप है लेकिन जब मैनाखीम आफ बोला जाए तो तसली देने वाला बाप इसका यह माने लबसी माने जो है वो यह बनता है एक और बात जो के पहले चंद साल पहले मुझे नहीं इल्म था वो यह थी कि मैं अक्सर सोचती थी कि जो मश्याफ की जो पिदाईश है बहुत कम बहुत कम गिंती के जो मैं कहूंगी के जिन मिस्यानिक यहूदियों से मैंने सुना है कि नाओ आप जो है वो मश्या की पेदाइश का दिन माना जाता है और यह एक बहुत बड़ी वजा है कि जब यहूदी लोग येश्या को देखती हैं तो वह ने तमाम बातों को उस तरह से नहीं देखते, नहीं समझते, कि जिस तरह से मेसीही यहूदको है जिए बोलते हैं तो वो जो हैं वो केते हैं कि नहीं हमारे जो दानिश्वर हैं उन्होंने यह तालीम दी ये शुआ जो हैं वो उसके मताबिक नहीं ठैरते हैं एवन की बाइबल पोड्स में भी जो है बेशक ये शुआ का नाम लिखावा मिलता है मगर वो येशुआ को जो है वो अपनी या वो जो है वो यो जो है वो उसको वैसे ही देखते हैं कि कि येशुआ जो है वो है जो पतितीस दीसंबर को पैदा हॉए तो जो के सुरज देवता की पेदाईश का देना है, जो के यहूदियों के उपड़ जो हैं दुख तकलीफ का सबब बने, वो हैं जिनोंने अपने मसीहां उने की तमाम बातों को पूरा नहीं किया, क्योंकि उन्होंने जो था वो तोरेत की तालीम से जो होटा डाना है, जबके बाइबल की जो नबूवत हैं, पेशन गोईयां हैं, वो यह कहती हैं कि मसीहां जो हैं, वो तोरेत को के मताबिक लोगों को तालीम देने वाले होंगे, तो मसीहां जो हैं वो लोगों को तोरेत के पर चलना सिखाएंगे तो शरूर इस बात को सूचें कि कैसे हमें महीनों में महीनों के नामों में महीनों की स्टूडी में ही हम लोग उंको कितनी बाते जो हैं वह सीखने के मिलती हैं खैर मैं यह वाली बातें बयान करती रहूंगी तो आप के महीने की खास बातें जो हैं वह नहीं बयान कर पाऊंगी जैसे मैंने बताया कि हर महीने कर अपना एक अदद हरफ है और अवर मजाल यानिकर बुर्ज है जोडियक साइन है और फिर इंसानी सलाहिय जो जो जूड़ी हुई है कि वो क्या है जो पहले जो है वो मैं Zodiac Sign के वपर बात करना चाहूंगी कि हम जानते हैं कि जैसे मैंने मैंने इंचिन किया कि यहूदियों के मताबिक यहूदी दानिश्वरों के मताबिक जोए कि मेशियद को जो नाउन आप को पैदा होना है और यहूदा के घराने से पैदा होना है जो इस olesome का जो साइन है वो बुर्ज जो है वो शेयर है लिए है आरिया बोलते हैं अबराणी में और आरिया से मेराज है वो शेयर है और जो उनकी जो तालीम है कि युन ऐस शे courtesy जो है वह जो जो कि अखेला राज करता है चाहिए वो बागी तमाम पे भी अगर अमी शेरों के इस पे बारे में भी अगर आप सोचें तो जो नेचर जो है कि एक ही जो शेर है वो बाकी तमाम के उपर राज करते है जो खुदावन्त की जो डिवाइन जो नेचर है जो पुवत है वो हमें उसमें नजर आती है इस साइन में जो है वो नजर आती है और जैसे मैंने बताया कि बेशक शेयर गोई का इसका सिमופल है मगर मसीह का युगा का युदा का युदा लॉँदा युगा गोलते हैं युगा का युगा का युगा इसका जो आरिया जो इसका जो गिमात्री है गिमात्री अगर आपको इल्मों के अबरानी हरूफ के अददों पर मुश्टमिल है मैं पहले भी बियान कर चुकी हूँ कि मुकाश्वा की किताब में हिवान का अदत लिखा हो मिलता है जो कि 666 है आरिया का जो गिमात्री है वो 216 है और इसका जो गिमात्री है वो गिवूरा यानिके गिवूरा जो के पाकत से जोरावर से जुड़ाव है जो अबरानी लफ्स है उसके गिमात्रीया के बराबर है मैं कुछ और बातों पर जा सकती हैं बताने के वामरे में कि आरिया के बारे में मगर ये है कि मैं नहीं बियान करूंगी हम कबीले के उपर बात करते हैं कि जैसे कि मैं बताया है कि हर महीने का जो है वो अपना कबील है इस महीने का जो कबीला है वो शिमाउन का कबीला है और शिमाउन का जो है वो शिमा से अनिका जिसका मतलब है सुन अगर आपने शिमा की जो दुआ है वो कभी सुनी है जो कि यूदी लोग जो है वो सुबह दुबह शाम बोलते हैं उसमें जो है वो शिमा बोली जाती है सो शिमाउन का माने है सुनना वो इसी से ही निकला है और शिमाउन का कबीला जो है वो कुछ ऐसा है जो के तोरेट में जो है बड़ी हट कर या अगर आप कहें कि वो जो ब्लैसिंग जो है वो ब्लैसिंग उस तरह से नहीं है इसके उपर भी जो है मैं मेरा खाल में टाइम को देख चाहिए तो मैं बात नहीं करूंगी फिर कभी बात होगी मगर यह है कि जो इससे जो सेंस जुड़ी हुई है जैसे कि कबीले का जो नाम है शिमाउन जो कि सुनना से निकला वैसो जो इसकी जो इनसानी सलाहियत जो इससे जुड़ी हुई है वो सुनने की सलाहियत ही जुड़ी हुई है जो इस महीने में जो खास खास जो वाकियात हैं इसे एक तो मैंपको बता चुकी हुए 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 कि इस महीने में जो था वो पहली हैकल भी और तूसरी हैकल भी तबावी थी है आफ को ही तबावी थी नाउ आफ को एक्चली यहूदियों के साथ अगर हिस्टरी को देखा जाए तो बहुत से ऐसे वाकियात हुए हैं जो कि नाउ आफ से ही शुरूवे थे इवन कि अगर आप जंग एजीम को देखें तो वो जुलाए के महीने में शुरूवी थी जो कि य यानिके शुरूवार्ट थी वो नाउ आफ से यूदियों कर्याफ की थी तो यूदियों को जो था जो तो बहुत खांस कॉस रहत हैं जहां पर यूदियों स्टाइगे तो वो नाउ आफ को वो सिटाइगें एक हो चीज को कि जब हमें तोरे पनी लिखावा मिलता है कि सपाईईों को भेजा गया था हर कभीले से सस्पाईई को भेजा गया था उस वादे की सर्जमीन में जो जो भेजा कर देखिया कि वो जो है इस सर्जमीन को जो है नहीं हासल कर सकेंगे तो वो जो गुना जो है वो कहा जाता है कि वो इसी आपके महिने में है और पिर जो लिखाओ है कि लोग जो है वो उन्होंने वो रोई, साज़ा रात रोई आपक जो रोजा जो है हम जेक्रिया की किताबाइं, खत में जो है जेक्रिया आठग-षजित निस बॉह हम पढ़ते हैं पांचमी मीने के रोजे से के बारे में मगर रबी यहुदी दानेश पर जिस तरह से तालीम देते हैं वो यह कहते हैं कि खुदावन जो थे वो अपने लोगों से उसको कितने रास थे खुदावन ने कहा कि तुम सारी रात मातम करने पर रोने लगे वे हो तो मैं आने वाले दिनों में वो तुमें एक खास रीजन दूँगा खास वज़ा होगी कि तुम लोग तुम लोग रोगे तो नाव आप जो है वो मैं उसके बारे में थोड़ा सा जरूर बताना चाहूंगी नाव आप पंदरह आप को कि ताइम को देखते हुए मैं जलुदी रै जाता है तो जमीन पर बैठा जाता है आंसु जो लोग बहा सकते हैं वो बहाते हैं और जमीन पर बैठे बैठे तो रेट जो है वो नहीं पड़ी जाती है उस दिन मगए यह कि जमीन पर बैठे बैठे जो है बाद में दुबहत के टाइम पे जो है आप जो नोह की किताब है उसको पढ़ना शुरू करते हैं और अनौ की जो किताब है उसमें प्राफ़ेसी जाएं पेशन गोई हैं जो के अभी पूरी होनी बाकी है और अनौ की जो किताब है उसकी जो अपनी जो स्टडी है वो बड़ी मुन्फरिद है अगर आप तो देखना चाहें तो उसमें चंदे खास खास बाते हैं जैसे कि आपको 22 22 22 आयात नजर आएंगी और अगर आप तीसरे बाफ को देखें तो तीसरे बाफ में जो है वो 66 आयात हैं जो के 22 22 22 22 बनती है राइट और फिर उसमें जो जो अबराने कलाम मिकदस में जिस तरह से अलफाज है यह आपको कुछ ना कुछ जो है वो इसमें जो है वो खास बातें देखने को मिलती है तो इसकी स्टडी है इसलफ वो बहुत पेशिंट गोईयों के हसाब से जो बहुत मुन्फरिद है क्योंकि तीसरा बाफ अगर गौर से पढ़ेंगे तो आपको युश्वा की जिंदगी में भी जो है वो कुछ ची जो पहले सुर्दार काहिन हमारे आमीन बेशक मले के जैदक कि मैं बात नहीं करी मगर जो जब खैमा इज्टमा करी गई तो हारून जो थे उनकी मौत जो थी वो आफ के महीने में हुई जिसका जिकर जो है वो हमें गिंती के 33 में बाप में मिलता है और सुरी मैं दर्म्यान में जो था वो मैं आफ के बारे में रही थी कि नुआ की कदाब को पढ़ा जाता है लेकिन आप जब नुआ की किताब को आप नहीं आप नहीं करते हैं लेकिन यहुदी मसयनिक यहुदी जो कर नहीं रवायात पर चलते हैं तो वो जो है वो इन तमाम बातों के बाद अपना मातम ख़तम करके जो है वो अपने घर को जो है वो धोते हैं जो हो सकते हैं वो धोते हैं अगर यह है कि घर की सपाई शुरू की जाती है इस उमीद के साथ कि हैकल जो है वो दुबारा से बनेगी मसीहा यानि कि जो जो कमफर्टर और आफ तसली देने वाला बाफ मेनखीम मसीहा मसीहा ने आना है और दुबारा से जो है एक नई जिंदगी जो है वो ख़दावन अपने लोगों को देंगे तो आपका महीना जो है वो बड़ा दिल्चस्प महीना है इन तमाम बातों के हवाले से कि आप नाव तक जो है वो आप मातम कर रहे हैं नामा दिन जो है वो आपका बहुत जादा मातम कर दिनना है आगे के बारे में मुस्तक्बिल के बारे में सोचते हैं कि खुदावन ने हमें नाउमीद नहीं छोड़ा है और नौा की किताब को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको खुद अलफाजों से पहचान हो जाएगी सो पंतरा आप जो है इसमें वो तो भी आफ बनता है जिसको तो भी आफ बोला जाता है यह वो दिन है जब जैसे कि आप वैलन्टाइन स्टे को जो है वो समझते हैं तो यह आप इसको जो है वो इबरानी कलंडर का वैलन्टाइन स्टे कह सकते हैं गो के मेरा ख्याल में मुझे वेलंटाइन्स डे का लफ्स नहीं इस्तेमाल करना चाहिए मगर ये जो है 15 आप को जो है वो मुहबत का दिन जो है वो जुरूर बोला जाता है और उसके एक जो वाक्या जो है वो हमें खजात की किताब में भी मिलता है जब क्यूंकि यह वो दिन है जब ब्राइट ढूंडी जाती है और जैसे कि मैंने सिर्फ यत्रा तामूर में सिर्फ यत्रा की स्टुडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं उनके मताबिक जो है वो यह है कि नाव आप ना सिर्फ मातम का दिन है मगर उसके बाद जब खुदावन तसली देते हैं उमीद देते हैं तो पंदरा आप जो है वो दिन बन जाता है जब शादियां जो है वो अरेंज की जाती है कि नई बेगिनिंग जो है वो उसके सलिबरेट किया जाता है मैं अपने मेरा यह विले जो मैसेज है बहुत लंबा होता जा रहा है एक खास और चीज़ बताती चलूँ कि यह जो 21 दिन है जिसको वैसे बिन हामित सारीम बोला जाता है जो कि घाटियों में है और जो कि दुख तकलीव के दिनों को तो यह जो टर्म जो है यह हमें अबरानी जुबान में नजर आती है इन तमाम बातों के ओपर जो है जब मैं कभी बाकी किलाम मुक्दस की कितावन ने मौका दिया तो स्टुडी जब मैं करवाओंगी तो मैं जरूर शेयर करूंगी कि कैसे तमा किने करव निट भी निट ए जो कर द membi वह जोचते हैं तो नामा जोना जो संत्सक्राइब नामा आधि नंवारित की मीष्गा जाता जाता तो यह जी ने नामा से जोड़ते हैं मां के बेट से जोड़ते हैं और 9 अगर आप 9 के अदद के बारे में भी सोचें तो 9 महीने के जो के जब वारत हामला होती है तो 9 महीने के बार बच्छे को जनम देती है तो जुरूर कुछ बहुत खास खास बाते हैं जिनको जानना हमारे लिए अच्छा है माफी जाती हूं कि मेरा मैसेज है वो कुछ जादा लंबा हो गया है मैं अगर अमीद है कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और खुदावन ने चाहा तो अगली दफ़ा जो हम अलूल के महीने पर बात करेंगे जो कि खुद एक बड़ा एहम महीन है तो खुदावन खुदावन आपको बरकत दें और आपको अपने किलाम के इल्म में और जादा से जादा बलाएं और आपको अपने किलाम के मताबक चलने की जो हमत ताकत भी दें शलूम जी